Hello everyone, welcome to my channel PK commerce study. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छे से अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोगों का एग्ज़ाम अब बहुत ही जल्द हो जाएगा, तो आप लोगों को एग्ज़ाम को देखते हुए मैं आप लोगों के लिए ही मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का आंसर लेकर आई हूँ ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का। गाइस मैं बता दूँ, ये क्वेश्चन एग्ज़ाम में बहुत बार रिपीट किया हुआ क्वेश्चन है, तो यह क्वेश्चन आप लोगों के एग्ज़ाम के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। तो वीडियो के लास्ट तक केयरफुली बने रहे और अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल पर विजिट किए तो सबसे पहले आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल बटन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक ज़रूर करें, क्योंकि फ्रेंड्स जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी तो इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगा। क्योंकि फ्रेंड्स इस चैनल पर मैं हमेशा आप लोगों के एग्ज़ाम से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का आंसर लाते रहती हूँ, जो कि आप लोगों के एग्ज़ाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो आज का क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि नियोजन क्या है, नियोजन की परिभाषाएं, नियोजन के लक्षण एवं उद्देश्यों की व्याख्या करें। तो जैसा कि फ्रेंड्स उम्मीद है आप लोग ये शब्द से पहले से परिचित ही होंगे। नियोजन यानी कि इसका इंग्लिश मीनिंग होता है प्लानिंग। तो सबसे पहले मैं इसका बेसिक मीनिंग बता दूं। बेसिक मीनिंग यह होता है जैसे कि फ्रेंड्स हम लोग कोई भी कार्य करते हैं तो उसको सबसे पहले हम लोग प्लानिंग करते हैं कि हमें ये कार्य को करना है, ऐसे करना है, हमें इस कार्य को इस तरह करेंगे तो हमें इतने फ़ायदे होंगे, इतने नुकसान होंगे। यानी कि इस किसी भी कार्य को करने से पहले, यानी कि मैनेजमेंट का यह बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है नियोजन। यानी कि किसी भी मैनेजमेंट को करने से पहले, किसी भी कार्य को स्टार्ट करने से पहले हमें क्या करना है, कैसे करना है, क्यों करना है, ये सभी हमें क्लियर करना होता है। उसके बाद ही हम अपने कार्य का प्रारंभ करते हैं। तो इसे ही नियोजन करना कहा जाता है। किसी भी कार्य को करने से पहले किया गया प्लानिंग नियोजन कहा जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग इसका शाब्दिक मीनिंग को देखते हैं कि नियोजन का शाब्दिक मीनिंग क्या होता है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे दिया गया है नियोजन का मीनिंग दिया गया है प्रबंध या प्रबंध का प्रथम व अनिवार्य कार्य माना जाता है। नियोजन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें लक्ष्यों की प्राप्ति हेतु पूर्व से ही उद्देश्यों एवं नीतियों का निर्धारण किया जाता है, जैसे कि क्या करना है, कैसे करना है और किस व्यक्ति द्वारा किया जाना है, ये सभी पहले से ही निर्धारित किए जाते हैं कि कौन से कार्य को कौन व्यक्ति करेगा और किस तरह से करना है। ये सभी कार्य को प्रारंभ करने से पहले डिसीजन लिया जाता है। तो यह मैनेजमेंट का बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट और सबसे पहला कार्य माना जाता है।
क्योंकि फ्रेंड्स, कोई भी कार्य को करने से पहले अगर हम लोग नियोजन नहीं करेंगे, प्लानिंग नहीं करेंगे और बिना सोचे समझे अगर किसी कार्य को कर लेंगे तो उसमें हमें बहुत ही बड़ी जोखिम का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए प्रबंध में नियोजन का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है और इसे ही कंपलसरी फंक्शन माना गया है। तो चलिए अब हम लोग इसका देखते हैं डिफिनेशन क्या होता है। देखिए फ्रेंड्स, प्रसिद्ध अंग्रेज इतिहासकार अर्नोल्ड डायनामी के अनुसार मनुष्य का यह एक लक्षण है कि वह योजना बनाता है। यानी फ्रेंड्स, किसी भी कार्य को करने से पहले मनुष्य या एक बार सोचता है कि हम ये कार्य को ऐसे करेंगे, ये कार्य को वो व्यक्ति द्वारा कराएंगे तो हमें सफलता बहुत जल्दी मिल जाएगी। उनके दृष्टिकोण से योजना बनाना मनुष्य की मानसिकता का एक अभिन्न अंग है। उदाहरण के लिए जैसे कि मान चलिए, उदाहरण के लिए यहाँ पे दिया गया है, विद्यार्थी परीक्षा देने एवं उसमें सफलता प्राप्त करने के लिए योजना बनाता है। देश के वित्त मंत्री आर्थिक साधन जुटाने के लिए योजना बनाते हैं जिसमें देश की आर्थिक उन्नति हो सके। यानी फ्रेंड्स, सिंपल सी एग्जांपल के माध्यम से हम लोग समझते हैं, जैसे कि हम लोगों का एग्ज़ाम अभी बहुत ही करीब आ गया है तो हम लोग पहले से प्रिपेयर कर रहे हैं कि हमें इस तरह से पढ़ना चाहिए, इस तरह से पढ़ेंगे तो ये क्वेश्चन को हम लोग बहुत ही ईजी से आंसर दे पाएंगे। तो हम लोग एग्ज़ाम से पहले जो प्लानिंग करते हैं और अपना जो रिसोर्सेस अपना कर तैयारी करते हैं उसे ही प्लानिंग कहते हैं। विली ई गॉज के अनुसार यहाँ पे बताया गया है कि नियोजन प्राथमिक रूप से चयन है, प्राथमिक रूप में चयन है तथा नियोजन की समस्या का उदय कार्य के वैकल्पिक तरीकों की खोज के साथ होती है। उपरोक्त परिभाषा के आधार पर हम कह सकते हैं कि निर्धारित उद्देश्यों एवं लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए भावी कार्यकलापों के विषय में वैकल्पिक क्रियाओं में से सर्वोत्तम की चयन हेतु निर्णय लिया जाना या निर्धारित किया जाना ही नियोजन है। इसके अंतर्गत क्या करना है, कब करना है, किसे करना है, किस विधि से करना है, किन साधनों के प्रयोग से करना है आदि आदि चीज़ों का पूर्व निर्धारित किया जाता है। ये सभी को सम्मिलित किया जाता है नियोजन के अंतर्गत। यानी कि फ्रेंड्स, हम लोग यहाँ पे प्रसिद्ध व्यक्तियों के द्वारा दिए गए परिभाषाओं से हमें यह ही बात निकल कर आती है कि हमें किसी भी कार्य को करने से पहले, उसको पूरा करने से पहले हमें निर्णय लेना होता है कि किस कार्य को कैसे करना है, कब करना है और कौन सा मेथड यूज़ करेंगे जो कि हमें उस कार्य को करने में आसानी होगी और किन किन साधनों का प्रयोग करना है इस कार्य को करने में, उस कार्य को सबसे पहले जुगाड़ करके रख लेना है ताकि हमें इस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी उस कार्य को करने में तो हमें कार्य को सफल बनाने में आसानी से कार्य सफल हो जाएँगे। चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग देखते हैं कि प्लानिंग के लक्षण यानी लक्षण यानी कि कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, यानी कि नियोजन के लक्षण या विशेषताएँ। सतत व लोचपूर्ण प्रक्रिया, सतत व लोचपूर्ण प्रक्रिया यानी कि यह हमेशा किए जाने वाले कार्य में शामिल किया जाता है या कार्य हम लोग अपने दैनिक जीवन में हमेशा करते हैं। यानी कि फ्रेंड्स, हम लोग पर डे नियोजन करते हैं। जैसे हम लोग सुबह उठते हैं, सुबह उठते ही हम लोग पूरा दिनचर्या का प्लानिंग कर लेते हैं कि आज हम लोग यहाँ जाएँगे, आज हम लोग शॉपिंग करेंगे, मतलब पूरा आंकड़ा हम लोग सुबह में ही निकाल लेते हैं कि आज हम लोगों का दिन ऐसा रहेगा, वैसे करना है, ऐसे करना है, ऐसे करके हम लोग पूरा दिन का नियोजन पहले ही कर लेते हैं सुबह उठते ही। उसी तरह यहाँ पे बताया गया है कि सतत व लोचपूर्ण प्रक्रिया नियोजन का एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। नियोजन में भविष्य के लिए लोच की संभावना होनी चाहिए क्योंकि देश की व्यवस्था का प्रभाव प्रमुख सभी व्यवसायों एवं सभी योजनाओं पर पड़ता है। अगला पॉइंट आ जाता है फ्रेंड्स, सर्वोपरिता नियोजन। नियोजन किसी व्यवसाय की सफलता के लिए प्रथम चरण है। यानी फ्रेंड्स, कोई भी बिजनेस अगर हम लोग करना चाहेंगे और अगर बिना नियोजन किए ही अगर बिजनेस को स्टार्ट कर देंगे, जैसे कि अगर मान के चलिए कोई हम लोग ऐसा बिजनेस स्टार्ट कर दिए और ऐसा एरिया पे स्टार्ट किए जहाँ पे उस वस्तु का बिल्कुल भी डिमांड नहीं है, तो ऐसे में हमारा बिजनेस डूब भी सकता है, बहुत बड़ी जोखिम का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए हमें बहुत सारे चीज़ों को ध्यान में रखते हुए और सभी चीज़ों को समझते हुए बिजनेस को स्टार्टिंग करना पड़ता है। इसीलिए यहाँ पे बोला गया है कि सर्वपरिता नियोजन किसी व्यवसाय की सफलता के लिए प्रथम चरण है। नियोजन के बिना किसी भी कार्य को कार्यान्वित नहीं किया जा सकता है। तीसरा पॉइंट में दिया गया है पूर्व अनुमानों पर आधारित प्रक्रिया, यानी कि नियोजन को पूर्व अनुमान के आधारित पर देखा जाता है कि नियोजन पूर्वानुमानित पूर्वानुमानों पर आधारित प्रक्रिया है। इसके अंतर्गत भविष्य में किए जाने वाले कार्यों का पहले से ही अनुमान लगा लिया जाता है।
अगली विशेषता आती है फ्रेंड्स की नियोजन की सर्वव्यापकता। नियोजन सभी कार्यों के लिए अत्यंत आवश्यक है। नियोजन के बिना किसी भी कार्य को व्यवस्थित रूप से प्रदान नहीं किया जा सकता है। अगला पॉइंट है, नियोजन उद्देश्यों एवं लक्ष्यों पर निर्धारित होता है। यानी कोई भी कार्य हम लोग करते हैं तो हम लोग एक गोल सेट करते हैं कि हमें इस तरह से करना है कि अपने गोल्स को अचीव कर लेना है। नियोजन निर्धारित उद्देश्यों व लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए अति महत्वपूर्ण है। नियोजन नियो, योजनाओं को सही अनुरूप देने के लिए बहुत आवश्यक है। इसके अभाव में योजना कभी भी पूर्ण रूप से सफल नहीं हो सकता है। अगला आ जाता है फ्रेंड्स, विभिन्न वैकल्पिक क्रियाओं में से सर्वोत्तम का चयन नियोजन की महत्वपूर्ण विशेषता। विभिन्न वैकल्पिक क्रियाओं में से सर्वोत्तम क्रिया को चुनना है। प्रबंध के सामने विभिन्न वैकल्पिक नीतियाँ, विधियाँ व कार्यक्रम होते हैं, परंतु प्रबंधक को अपनी सफलता के लिए सर्वोत्तम नीतियों एवं विधियों को अपनाना होता है। अगला पॉइंट आ जाता है फ्रेंड्स, एकता। फियोल के अनुसार एकता भी नियोजन का एक आवश्यक लक्षण है। यानी फ्रेंड्स, किसी भी कार्य को अगर हम प्लानिंग के मुताबिक करते हैं तो अगर अगर मान के चलिए कोई बिजनेस है, बिजनेस में वहाँ के जो एम्प्लॉय है उन लोगों के बीच में एकता नहीं है किसी कार्य को करने के लिए, तो इस तरह से भी हमें बिजनेस में जोखिम का सामना करना पड़ सकता है। इस समय में केवल एक योजना ही कार्यान्वित की जा सकती है, क्योंकि विभिन्न योजनाओं के होने पर दुविधा, भ्रांति एवं अर्थव्यवस्था फैलेगी। हालाँकि आवश्यकता पड़ने पर एक ही सामूहिक योजना को अनेक उपयोजनाओं में विभक्त किया जा सकता है, परंतु इनमें एकता होना आवश्यक है। भारतीय योजनाएँ इसका ज्वलंत उदाहरण है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग देखते हैं नियोजन के उद्देश्य, यानी कि ऑब्जेक्टिव्स ऑफ प्लानिंग। कुशलता में वृद्धि करना नियोजन का प्रमुख उद्देश्य उपक्रम की कुशलता में वृद्धि करना है, जिससे सर्वोत्तम विकल्पों के चयन द्वारा योजना को ठीक प्रकार से क्रियान्वित किया जा सके। अगला दिया हुआ है स्वास्थ्य मोर्चाबंदी। नियोजन का उद्देश्य स्वास्थ्य मोर्चाबंदी को विकसित करना भी है। पूर्वानुमानों एवं सर्वोत्तम विकल्प के चयन सही मोर्चाबंदी व व्यूह रचना तैयार की जा सकती है। अगला दिया हुआ है उद्देश्य कि प्रबंध में मितव्ययिता, यानी कि कोऑर्डिनेशन होना बहुत ज़रूरी है कि जितने भी लोग बिजनेस में काम कर रहे हैं सभी में एक मत होना बहुत ज़रूरी है, यानी कि अच्छा तालमेल और अच्छे से कार्य को करने के लिए सबका सहयोग का होना बहुत ज़रूरी है। प्रबंध में मितव्ययिता, उपक्रम की भावी गतिविधियों की योजना के बन जाने से प्रबंध का ध्यान उसे क्रियान्वित करने की ओर केंद्रित हो जाता है, जिसके फलस्वरूप क्रियाओं में अपव्यय के स्थान पर मितव्ययिता आती है। अगला आ जाता है भावी कार्यों में निश्चितता, यानी कि प्लानिंग होने से सभी कार्य निश्चित हो जाते हैं। भविष्य में होने वाले नियोजन के कारण ही शिक्षण संस्थाओं या व्यवसायिक कार्य कार्यालयों आदि में होने वाले कार्यों को निश्चितता लाने का प्रयास संभव हो पाता है। अगला पॉइंट आता है पूर्वानुमान लगाना। पूर्वानुमान नियोजन का आधार है। नियोजन का उद्देश्य भविष्य के संबंध में पूर्वानुमान लगाना है, जिससे वर्तमान में कार्यक्रमों का निर्धारण किया जा सके। यानी कि फ्रेंड्स, इसका यह भी उद्देश्य होता है कि पूर्वानुमान करना, यानी कि किसी भी कार्य को करने से पहले ही अनुमान लगा लेना, ताकि नियोजन का उद्देश्य जो हो वो अच्छे से निर्धारित हो सके, कार्य में सफलता प्राप्त किया जा सके। इसीलिए पूर्वानुमान लगाना भी इसका उद्देश्य होता है। आखिरी उद्देश्य आता है फ्रेंड्स, प्रतिस्पर्धा पर विजय पाना, यानी कि जो कंपटीशन खड़ा होता है इन फ्यूचर में बिजनेस को लेकर या फिर किसी भी कार्य को लेकर, तो उसमें अगर बिजनेस में नियोजन के द्वारा किया गया है तो इसमें विजय पाया जा सकता है। दांव पेच पूर्व नियोजन प्रतिस्पर्धा के क्षेत्र में विजय पाने में सहायक सिद्ध होता है। नियोजन कार्य कुशलता एवं मितव्ययिता के से किए जाने के कारण ही प्रतिस्पर्धा का सामना किया जा सकता है। तो उम्मीद है फ्रेंड्स, आप लोग नियोजन के मीनिंग को और उसके ऑब्जेक्टिव्स, कैरेक्टरिस्टिक्स को बहुत ही अच्छे से समझे। तो ऐसे ही इंपॉर्टेंट प्रश्नों के उत्तर पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और अपने।